हेलो दोस्तों CNC गुरू Tech Central में आपका फिर से एक बार स्वागत है मैं जगनात आपके रिलायों बहुत important information related to CNC programming और आज के सेशन में हम लोग देखने जा रहे इंच dimension system and metric dimension system वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से request करना चाहता हूं अगर आप मेरे चनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चनल को सब्स्राइब कीजिएगा अगर आप मेरे चनल को सब्स्राइब करोगे ना तो मुझे भी एक motivation मिलेगा और ऐसे वीडियोस में आपके लिए बनाता हूंगा तो आज का हमारा जो एक सैंगा हमःटर दो कए करे गल Also 이건 एक सब्सक्राइब को साफे को सिर्ण को अंपूर्ट ऐसे व्हां ल 메करम देखांग फ्रसारों को को से घंट्य करनैश को माना जाता है इसका बाद हमार लाश ऑनारे dying इस आचा हाक 20 and G 21 is a inter-dimension system and metric dimension system is a system and metric dimension system अभी क्या होटा है ना हम लोग प्रोग्राम बनाते समय अभी देखो मुझे समझों यह मेरा component है एक component है मेरा एक component का यह distance है 20 तो वाट इस 20 यहाँ पर लिखा रहता है 20 mm 20 inches 20 km 20 meter 20 feet correct नहीं ऐसा नहीं होता है सिर्फ डायमेंशन सिस्टेमं में यूज वाली Fit यूज किया जाता है Meter यूज किया जाता है उसके पात you कि यूज के लिए इद्स किया जता है इंचेश धूज के जाता है इंचेस किया जाता है में हो 거지 यह चीन प्रोग्रम में डाला जी जीरी रोवन एक सर्ट्री तो मशीन मेरा रीड करेंगा एक्सको 20 एम्म आगे जाना है एक्सको 20 20 mm आगे जाना है ऐसा मेरा मशीन वहाँ पर रिड़ करेगा अभी सिस्टम में आकर देखा जाए तो अगर समझो मुझे मेरे पास इंच वाला रहा है तो मैं क्या करूं कभी कभी हमारे इंडिया में बहुत अच्छे लेवल पे फॉरिम के जॉब्स आ रहे जो जॉब्स हम लोग एक्सपोर्ट जॉब बोलते हैं उस जॉब के लिए इंच डाइनेशन सिस्टम यूज किया जाता है यूजवली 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 अमेरिका क्योंकि हास का जो मशीन हो 100% इंच डाइनेशन सिस्टम पे ज्यादा करके स्टेबल होता है तो उस केस में जी ट्वेंटीवन यूज किया जाता है आपको समझ में इंच मेंट्रिक का डिफरंस मेंट्रिक माने एमें अर्ट मा माहिकता करना है जी ट्वेंटीवन पबहुली में ड़्याईन में दालना है सब क्या मतलब क्या है G01 X 20 Y 30 अमज़के चलो तो इसका मतलब क्या है X मेरा 20 इंचे से जाएगा और Y मेरा 30 इंचे से जाएगा ओके अगर समझो मैंने प्रोग्राम के स्टार्ट लाइन में अगर एक G20 लिखा तो क्या होगा है इसका मतलब क्या है मेरा प्रोग्राम जो है और 20 इंचेस जाएगा और Y 30 इंचेस जाएगा अगर उस केस में हमने यहाँ पर G21 लिखा G21 लिखा तो मेंट्रिक डाइमेशन सिस्टेम यूज़का है यह की जगा पर अगर 20 लिखा तो एक 20 एमनें पर मिनेट उस होता है 20 mm डिस्टन्स मेजर करता है एक दर्स इजी से कॉंसेप्ट है ज्यादा इसमें टाइम लगाने का ज़रुवत नहीं है 20 and 21 बटे फानुक सीमेंस फानुक सॉरी सीमेंस में नहीं क्वालो बॉंसेवाल मिटिस्ट्रण कें यूजाता है इसे स्टेम का चर्णरा लेकर इससी क्या जा जाता है इसे G70 and G70 वन तो साइकल से नहीं। SEMENZ में G70 इसा डियमेंशन सिस्टम इनचेस और इसा मेंत्रीक जिस समय हो सम्झो मेंने सीमेंश की प्रोग्रामिंग मेर में G70 डाला और मैंने XG01 X20 डाला तो मेरा X कितना होना चाहिए 20 इनचेस इनचेस मुहँए नचेहिए this is the all about Siemens अभी मैं और दो इंपोर्टन कोड़ आपको बताना जा रहा हूं ओको बहुत कम लोग यूज करते हैं वह सीमेंस के ही रिलेटेड कोड़ है आपको पता रहना बहुत जरूरी है इसलिए मैं आपको बतार बहुत इंपोर्टन कोड़े सेवंटी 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 व सेवंटी के बाद सоло लगाना ओन फिफिबधर लगाना यह आगर कुड़ा आप लगाते हो मशीन में पifiques करता है कि अदी डेले में सब्सक्राइब मोब्सेल्जरा अगर बगो हम लोगोने मिनेंट में लिना इन में सब्सक्राइबा जीवह पर आर्न गा पर मिनट लेगा इंच पर मिनट लेगा जी सेवन टेम एक जीरो इसको एंदर आड़ करना है मगर आज कल के नए जो सीमेंस के पर उसके अंदर ज्यादा करके न एक वोड़ता जरुवत नहीं पड़ता है कि इन बिल्ट इसके अंदर यह पोड़ता है वर्जिर के पास पूराने स्सेमस की कट्रोलर रहे और वह लोगों को शीस वहांड़ सेवनटार यूज़ करना पड़ेगा यहांप को इन फॉटक। तो आपके हमने सेशन में क्या क्या देखा इंच डायमेंशन सिस्टम क्या होता है इंच डायमेंशन सिस्टम आगार हम लोग किसी डिस्टंस को मशीन के अंतर अगर डालते हैं तो वो डिस्टंस हमारा इंचेस में मेजर करना चाहिए इंचेस में मेजर करना चाहिए यह में मे सब आँटाइब यह दो अगर युजश चाहिए प्रोग्राम के पहले लाइन में ची ट्वन्टी टाल दो और प्रोग्राम लिखने को स्टार्ट करो अगर आपको मैट्रीग मिसमें में सब डिस्टंस चाहिए तो प्रोग्राम के पहली लान में आपको G21 डालना पड़ेगा और दिच्छे आपको प्रोग्राम लिखना पड़ेगा यह दोनों भी कॉड मॉड़ल कोड है model code का मतलब है एक बार अगर G21 लिखा तो बार बार लिखने का जरूरत नहीं है जब तक मेरा program चलता रहेगा तब तक मेरा G20 या 21 के हिसाब से ही machine चलेगा अगर समझो मेरे machine को in between बीच में ही 20 से 21 के उपर shift करना है inches से mm में shift करना है बहुत सारे dimension system में ऐसा होता है तो उस case में हमको वहाँ पर particularly in between program जहां पे inches से metric के उपर shift ना है वहाँ पे metric का code हमको डालना पड़ेगा जैसे की G21 और अगेन बाकी की lines अभी हमको यह lines खतम हो गई उसके बाद अगें G20 डालके हम लोग हमारा program inches में cover कर सकते हैं इस तरह से हम लोग उल्टा भी कर सकते हैं metric to inches inches to metric फानुक में G20 and 21 code use नहीं होता है सीमेंस में G20 and 21 code use नहीं होता है सीमेंस में G70 and 71 use होता है द्धान में रखेगा सीमेंस आज फानुक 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 इसा प्रोग्मी हास फानुक इशी बिची विची अवरी इस दप जी सेवर्गी 20 and 21 and Siemens only Siemens only Siemens is what 70 and 71 that's it Siemens के अंदर हमारे पास ओल अगल गॉन्टोलर है तो जी से 100 जेवं 10 है for feed rate in mm per minute and feed rate in inch per minute G700 is inch per minute and G710 is a feed rate in mm per minute hope so आपको समझ में आ गया होगा अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आता है तो comment box ने पूछेगा मैं आपको आपके question का अंसर देने के लिए रेड़ी हूँ ज्यादा ज्यादा लोगों तक मेरा वीडियो शेयर कीजिएगा ताकि ए नॉलिग सब के तरफ पोच पाए थांक्यू थांक्यू थांक्यस अलॉट कि कि